हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Honeywell कंपनी के बारे में। सो, इस कंपनी के बारे में वन बाय वन करके सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं, आपको थोड़ी थोड़ी इंपॉर्टेंट जानकारी मैं दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले एक जो क्वेश्चन आप लोगों के माइंड में आता होगा कि क्या ये सर्विस बेस्ड कंपनी है या ये प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है। जो Honeywell है एक प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है, ये सर्विस बेस्ड कंपनी नहीं है और एक सर्विस बेस्ड कंपनी से काम करने की अपेक्षा में काफ़ी अच्छी है, ठीक है। अब दूसरी चीज़ जो आप लोगों के मन में डाउट आते हैं वो ये है कि क्या Job Role पे हायर करती है, कितना सीटीसी पैकेज होता है, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो देखो, ये फ्रेशर्स को अगर बात करूं तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर वन या सॉफ्टवेयर इंजीनियर आप बोल सकते हो या फिर सिस्टम इंजीनियर वन की पोजीशन पे हायर करती है। अब इसका जो हायरिंग का पैटर्न है काफ़ी ज़्यादा वेरी करता है, क्योंकि ये ऑन कैंपस भी हायर करती है और ऑफ कैंपस भी हायर करती है। अब अगर मैं सीटीसी के हिसाब से डिस्कस करूं तो देखो यहाँ पर दो चीज़ें हैं। अगर ये टीयर वन कॉलेज में आ रही है, आपका जो कॉलेज है वो टीयर वन है या काफ़ी अच्छी रेपुटेशन रखता है, N I T I I T college है, तो ये कंपनी वहाँ पर आपको 16 से 18 लाख रुपए तक का सीटीसी ऑफर करती है, जिसमें आपका तेरह से तेरह लाख के आसपास कुछ बेस पे रहता है और बाकी का ऊपर आपका ज्वाइनिंग बोनस और रिलोकेशन बोनस वगैरह रहता है, ठीक है। तो लगभग आपको ये उतना पैकेज ऑफर करती है। लेकिन अगर मैं जनरल वे में बात करूं जहां पर ये कंपनी हायर करती है मेजरली, सो वो है टीयर थ्री कॉलेजेस और टीयर टू कॉलेजेस जो थोड़े से कम रेपुटेशन वाले होते हैं और साथ ही साथ में ऑफ कैंपस। तब इसका एक जो जेनरिक फंडा है वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो ये कंपनी बेसिकली सॉफ्टवेयर इंजीनियर के रोल पे हायर करती है और जो इसका एवरेज पे पैकेज है वो है लगभग आठ लाख रुपए के आसपास। तो आप इतना अपना सैलरी पैकेज सीटीसी को एक्सपेक्ट कर सकते हो। अब इसमें आपका बेस पैकेज भी होता है और इसमें आपका ज्वाइनिंग बोनस वगैरह भी इंक्लूड रहता है, ठीक है। और इसमें अगर मैं बात करूं, अगर आपका बेस पैकेज अराउंड अगर सात लाख रुपए है, ऐसा मैं एस्टीमेट मान के चल रहा हूं, एस्टीमेट, तो आप लोगों के मन में डाउट आ रहा होगा कि भाई हम कितना पैसा कमा सकते हैं। तो after all the deductions and all आपकी जो इन हैंड सैलरी है वो लगभग फिफ्टी फोर थाउजेंड के अराउंड बन सकती है, one one thousand one thousand up down हो सकता है। फिफ्टी फोर थाउजेंड के आसपास आपकी कुछ सैलरी आ रही होगी, ठीक है। सो अगर आपका base pack base package around seven lakhs के अराउंड है तो जनरली कंपनी सीटीसी ऑफर आठ लाख के आसपास करती है, ठीक है। इन तो टीयर थ्री कॉलेजेस और ऑफ कैंपस से अगर आप इसमें हायर हुए हो तो जनरली ये इसका सीटीसी पैकेज रहता है, ठीक है। अब आगे इंपॉर्टेंट चीज़ों पे बात करते हैं। तो सबसे पहले कि क्या टेक्नोलॉजीज़ है, कैसे वर्क होता है, वर्क कल्चर कैसा है, तो सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों को टच करेंगे। तो सबसे पहले तो ये जो कंपनी है इसको ज्वाइन करके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। फर्स्ट, इसकी ब्रांड रेपुटेशन काफ़ी बढ़िया है। ये जो कंपनी है इसका ब्रांड नेम काफ़ी बड़ा है। सो अगर आपके रेज्यूमे में इसका नाम इंक्लूड होगा तो इससे आपको आगे भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प होने वाली है और ऑब्वियसली ये कंपनी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। दूसरी चीज़ जो इसमें सबसे बढ़िया है वो ये है जॉब सिक्योरिटी। ये कंपनी काफ़ी ऑब्वियसली काफ़ी बड़ी कंपनी है और ये काफ़ी स्टेबल कंपनी है। तो जो नई कंपनीज होती हैं या कुछ सालों से, थोड़े सालों से पहले ही स्टार्ट हुई हैं, तो कंपनी फ्लक्चुएट काफ़ी ज़्यादा करती है। हो सकता है किसी साल में उनका रेवेन्यू काफ़ी ऊपर गया, किसी अगले साल में उनका रेवेन्यू काफ़ी ज़्यादा नीचे गया, तो उस हिसाब से आपकी जॉब सिक्योरिटी पर खतरा आता है। लेकिन Honeywell काफ़ी ज़्यादा स्टेबल कंपनी है, तो यहाँ पर ऐसी कोई खास आपको फायरिंग की न्यूज़ भी कभी सुनने को नहीं मिली होगी और ओवरऑल इस कंपनी में जॉब सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है। सो ये भी आपके लिए काफ़ी बढ़िया बात है जिसको सुन के हम लोग थोड़ा सा रिलैक्स हो सकते हैं कि भाई honeywell में जॉब सिक्योरिटी काफ़ी बढ़िया है। तीसरा पॉइंट जो इस कंपनी का ये है वो है वर्क लाइफ बैलेंस। ये कंपनी काफ़ी अच्छा वर्क लाइफ बैलेंस ऑफर करती है। इसके साथ आप अपने काम के साथ अपनी पर्सनल लाइफ को भी मैनेज कर सकते हो। कंपनी का वर्क लाइफ बैलेंस काफ़ी मोस्ट ऑफ द केसेस में बढ़िया है। चौथी चीज़, honeywell में अगर आप काम करना स्टार्ट कर रहे हो तो आपको जो थोड़ी बहुत चीज़ों के बारे में बताना चाहूँगा वो ये है कि इसमें अलग-अलग प्रोडक्ट्स के हिसाब से टीमें हैं और उस हिसाब से आपको कोई टीम असाइन हो जाएगी और आप किसी प्रोडक्ट पे वर्क कर रहे होगे। अब टेक्नोलॉजीज़ काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करती है क्योंकि काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं कि आप किस जगह किस टीम पे काम कर रहे हो। ये आपकी यूआई डिज़ाइन से लेकर बैक एंड, बैक एंड से लेकर डेटा फैचिंग, एनालिसिस, काफ़ी सारी टेक्नोलॉजीज़ पर वेरी करता है। लेकिन बेसिक रिक्वायरमेंट यही है कि आपको एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आनी चाहिए, बहुत अच्छे से आनी चाहिए, जिससे आप कंपनी का काम टैकल कर पाओ। थोड़े टाइम आपको सीखने का भी वक्त दिया जाएगा जिसमें आप कंपनी में रहकर चीज़ों को सीख सकते हो, फिर आप अपने स्टार्ट कर सकते हो कंट्रीब्यूशन, ठीक है। तो अगर मैं टेक्नोलॉजीज़ की बात करूँ तो ये काफ़ी ज़्यादा टेक्नोलॉजीज़ पे वर्क कर रही है। हर टीम के हिसाब से अलग-अलग टेक्नोलॉजीज़ है, तो ये प्योरली आप पर डिपेंड करता है कि आपको कौन सी वाली टीम असाइन हो रही है और उस हिसाब से आपको काम करने का मौका दिया जाएगा, ठीक है। ये बात आई थिंक आपको क्लियर हो गई होगी। अगर मैं बात करूँ मैनेजमेंट की और वर्क कल्चर की, तो इस कंपनी का वर्क कल्चर काफ़ी ज़्यादा एक्सेलेंट है, क्योंकि मैनेजमेंट जो है वो काफ़ी ज़्यादा फोकस्ड प्रोफेशनल आपको देखेगा। जैसे काफ़ी कंपनीज होती हैं इनके मैनेजर्स मैनेजमेंट से थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होती है, कंपनी पॉलिसीज से कुछ दिक्कत होती है, तो कंपनी का मैनेजमेंट काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और कंपनी का वर्क कल्चर भी काफ़ी ज़्यादा सही है। तो वर्क एनवायरनमेंट, टीचिंग एनवायरनमेंट और हेल्पफुल एनवायरनमेंट आपको कंपनी में देखने को मिलेगा। तो ये काफ़ी सारी सही, काफ़ी सही है इस कंपनी में। बाकी अगर मैं आगे और बात करूं तो आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा एम्प्लॉय बेनिफिट्स के बारे में। तो यहाँ पर आपको मैटरनिटी लीव मिल जाएगी, सिक लीव्स वगैरह मिल जाएंगी, पेड लीव्स मिल जाती हैं। तो उसमें और साथ ही साथ में आपको कंपनी के टाइम से समय समय पर गिफ्ट्स वगैरह भी असाइन होते रहते हैं, थोड़े बहुत आपको छोटे मोटे गिफ्ट्स वगैरह मिल जाते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि लीव्स कंपनी में काफ़ी ज़्यादा आसानी से मिल जाती हैं, आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। अगर आप लीव लेना चाहते हो तो सिंपली आप अप्रोच करके लीव को ले सकते हो। और कंपनी में जो कंपनी का जो ऑफिस है उसमें आपको कैब सर्विस वगैरह भी प्रोवाइड कराई जाती है। कंपनी की फूड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। सो और जो कंपनी का खासकर ऑफिस है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो भी एक नंबर एक क्लास है। मतलब जैसे काफ़ी कंपनीज होती है ना, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा होता है थोड़ा ओल्ड सा फील होता है, लेकिन कंपनी का ऑफिस वगैरह सा, सारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है। तो ओवरऑल इस कंपनी के बारे में आपको सारी डिटेल बता दी है जितना कि मैं पता कर पाया लोगों को अप्रोच करके। ओवरऑल कंपनी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, मिड पे रेंज की ये कंपनी है और ऑब्वियसली सर्विस बेस्ड कंपनी से काफ़ी अच्छी है काम करने को। आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी और honeywell में अगर आपकी ज्वाइनिंग आ रही है तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप एक अच्छी कंपनी को ज्वाइन करने जाने वाले हो। इस प्रकार की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर किसी दूसरी कंपनी पर इस प्रकार की वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता देना। Thank you so much for watching this video.